जबलपुर के हनुमान ताल शेतर से दो दिन से गायब एक युवक की लाश तलाब में मिलने से संसनी फैल गई लाश की हाथ और पैर रसी से बंदे हुए थे इससे मामला संदे के घेर में आया है इधर मुरत्त के परिजनों ने आरोप लगाया कि युवक को सूध खोर परिशान करते थे और उन्होंने उसकी हत्या कर उसे तालाब में फेका है मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक की लाश को बाहर निकाला और पोस्ट माटम के लिए रवाना कर दिया कि लिए मेडिकल कालेज जबल बूर जाएगा